Trakintech चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलने के लिए बेल आइकन को याद से क्लिक कीजिए। हम Trakintech पे पेड रिव्यूज करते हैं या नहीं, या फिर OnePlus ने हमें पैसे दिए कुछ OnePlus 5 के बारे में अच्छा बोलने के लिए। बहुत सारे लोगों ने पिछले वीडियो में कहा है कि ये पेड रिव्यू है। मुझे तो बहुत अम्यूजमेंट हो रही थी जब मैंने वो सब कमेंट्स पढ़े। हम तो बहुत छोटे से एक यूट्यूब चैनल है, दस बारह हज़ार हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन इसके बारे में पूरा खुलासा मैं आपको करूंगा, वीडियो देखते रहिए। पिछला वीडियो जिसमें मैंने कहा I was wrong about OnePlus 5, क्या हुआ था? पहले मैंने फर्स्ट इंप्रेशंस किए थे लॉन्च के समय, उसके बाद में मैंने ओपिनियंस दिए थे जिसमें मैंने OnePlus 5 की कुछ खामियां बोली थी। उस टाइम मैंने कहा था कि बैटरी 3300 अच्छी नहीं है और उसके कवर्स अच्छे हैं और you know ये सब कुछ कहा था। बहुत सारे लोगों ने, क्योंकि OnePlus 5 के बारे में मैंने इतना सारा अच्छा कह दिया, तो लोगों ने समझा ये पेड रिव्यू है। I want to categorically state OnePlus 5 का कोई भी वीडियो पेड नहीं था। ये कंप्लीटली हमने हमारे मेरे खुद के ओपिनियंस जो थे वो मैंने आपको बताए। दोस्तों, मैं मीडिया बिजनेस में 8-10 साल से हूँ, ऑनलाइन डिजिटल मीडिया। मेरे बहुत सारे साइट्स है ट्रैकिंग जिसमें मिलियन मिलियन हाफ व्यूअर्स हर महीना आते हैं। तो उधर मेरे को हर रोज मेल में पेड रिक्वेस्ट आते हैं, हम नहीं करते हैं। और अगर हमने किया जो हमारे लाइन में होगा वो हमने किया पेड रिक्वेस्ट, तो हम क्लियरली डिस्क्लेमर के साथ कहते हैं कि this is a paid post या this is a paid review. तो ये जो चैनल है Trakintech का, उधर भी यही पॉलिसी हम फॉलो करते हैं। एवरी वीडियो जो मैंने बनाया हुआ है अभी तक पेड नहीं है, लेकिन अगर कोई भी वीडियो हमारे चैनल पे पेड होगा तो वो डिस्क्लेमर होगा। मैं आपको बोलूंगा कि ये ब्रांड ने हमको ये पैसे दिए हुए हैं, इसकी वजह से हम ये वीडियो कर रहे हैं। अगर ब्रांड को नहीं चाहिए वो, तो हम वो वीडियो नहीं करेंगे, ये याद रखिए। मुझे एक बात सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस उसको देता हूँ, हमारे व्यूअर्स। देखो, मैं गलत हो सकता हूँ, मेरा ओपिनियन भी गलत हो सकता है, लेकिन ऑनेस्टी एंड ट्रस्टवर्दीनेस ये 100% आपको इधर मिलेगा। मैं जो भी बोलूंगा वो जो मैंने एक्सपीरियंस किया है वो ही बोलूंगा। यूट्यूब का नाम खराब है, स्पेशली यूट्यूबर्स का। बहुत सारे लोगों ने पेड रिव्यूज किए हुए हैं और उसकी वजह से कमेंटर्स ऐसे कमेंट करते हैं, हमें पता है। तो मैं आपको एक खुलासा करता हूँ। OnePlus 5 के बैटरी के बारे में मैंने कहा था, जिन्होंने लोगों को लगा कि अरे पेड रिव्यू तीन दिन किधर चलता है। तो सबसे पहले हमारे पास जब वो फ़ोन शिप हुआ था उस दिन कुछ अस्सी एट्टी परसेंट बैटरी थी। हमने दो दिन तक वो ज़्यादा यूज़ नहीं किया, तो स्क्रीन ऑन टाइम ज़्यादा नहीं था। तीसरे दिन तक बैटरी कुछ ट्वेंटी परसेंट थी। इवन वो चालू था फ़ोन, स्क्रीन ऑन टाइम हमने ज़्यादा उसके ऊपर कुछ यूज़ नहीं किया, गेम्स नहीं खेले, कुछ नहीं खेले, उसकी वजह से तीसरे दिन तक भी बैटरी चल रही थी। That was the reason why. और उसके बेसिस पे मैंने बोला था कि हाँ इसकी बैटरी अच्छी है। दूसरा कवर्स, वो रिव्यू यूनिट जो है उसके साथ कवर्स भी आते हैं। तो मैंने जब वो हाथ में लिया, एक दो घंटा मेरे साथ में था तो मुझे लगा कि वो स्लिप होता है और मैंने जब वो कवर्स डाले तो it was non slippery, हाथ में परफेक्ट ग्रिप आता था। तो मैंने दूसरे ट्राई ही नहीं किए, मार्केट में ज़्यादा अभी तक आए नहीं है एक्सेसरीज बैक कवर्स। तो ये जो बैक कवर्स थे जो ओरिजिनल उसके साथ आए थे वो स्नगली फिट होते हैं, बहुत अच्छी तरह से फिट होते हैं और अच्छे भी दिखते हैं। इसलिए मैंने उन कवर्स के बारे में बोला था कि अगर आपको लेना है तो आप ये ऑफिशियल कवर लीजिए, अगर आपको दूसरे लेने हैं, थर्ड पार्टी के कवर्स लेने हैं, प्लीज़ ले लीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों हमारी पॉलिसी मैंने ऑलरेडी बोल दी है Trakin Tech की, हम पेड रिव्यूज़ अगर लेंगे तो उसका खुलासा करेंगे। ऐसे ही हमें प्यार देते जाइए, कमेंट्स करते जाइए, लाइक करते जाइए, सब्सक्राइब करते जाइए। और अगर आपको और भी कोई सवाल है मुझसे तो ज़रूर पूछिएगा। अगले वक्त तक के लिए।